हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप एक्सपायरी डे के दिन, जहां पे हमें मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलता है, उस दिन आप कैसे अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं। और ये सब कुछ मैं आपको लाइव मार्केट में बताने जा रहा हूँ। और उसके साथ साथ हमारा जो expiry day special hero और जीरो कॉल का सेटअप होता है, वो भी यहाँ पे हम कोशिश करेंगे कि उस सेटअप को भी हम कैसे तैयार कर सकते हैं अगर हमें अपॉर्चुनिटी मिलता है तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम लाइव मार्केट पे आ गए। अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ फॉर्मेशन हुआ है। पहले मार्केट आपका स्लाइटली गैप डाउन ही ओपन हुआ है, उसके बाद और नीचे आया। और अगर आप इस दोनों कैंडल पे अगर हम फोकस करें तो आपका एक पैटर्न बना है जिसको हम लोग बोलते हैं पियर्सिंग पैटर्न, और पियर्सिंग पैटर्न हमें स्लाइटली बुलिश साइन देता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें मार्केट के 15 मिनट के बाद ही एक पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिल गया। तो यहाँ पे हम इसके हाईएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेंगे और इसका हाईएस्ट पॉइंट है मेरा लगभग 17,890 के करीब, यानी ये जो लेवल है आपका 17,890 के करीब। अब जैसे ही प्राइस इसके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और हमारा जो यहाँ पे टारगेट प्राइस होगा आपका 17,950 के करीब ये हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस हो जाएगा। और स्टॉप लॉस की बात करें, इसका जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हमारा ये ट्रेड सेटअप बन के तैयार है, बस हमें इंतजार है क्या मार्केट आपका 17,890 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकले। अगर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो हमारा जो कॉल होगा वो एक्टिव होगा। अभी तक ये कॉल एक्टिव नहीं हुआ है, अभी तक ये कॉल ओपन नहीं हुआ है। जब इस लेवल को टच करेगा तब ओपन हो जाएगा, उसके बाद एट द सेम टाइम ये मेरा एसएल के रूप में भी एक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं और आपसे कुछ देर बाद मिलते हैं जब आइदर ये यहाँ से और नीचे जाए या फिर ये हमारे जो एंट्री पॉइंट है उस एंट्री पॉइंट को टच कर दे। अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा है आपका लगभग नौ बज के चालीस मिनट के करीब और यहाँ पे जो हमारा एंट्री लेवल था 17,890 के करीब उसके ऊपर निकल गया, यानी अब यहाँ पे जो हमारा बाई कॉल था वो बाई कॉल यहाँ पे अब एक्टिव हो गया और हमने जो बाई किया था वो 17,890 के करीब बाई किया था, ये हमारा बाइंग प्राइस है। और हमने जो यहाँ पे एसएल लगाया था वो था आपका इसका लोएस्ट पॉइंट के करीब और ये मेरा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे कॉल मेरा एक्टिव हो गया और देख सकते हैं ये आपका कहाँ पे जा रहा है, 17,900 के करीब जा रहा है। तो अगर आप थोड़ा सा और सेफ जाना चाहते हैं, थोड़ा सा और आप सेफ प्ले करना चाहते हैं तो आप थोड़ा और वेट कर सकते हैं और जैसे ही ये 17,900 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे भी एक बार आप एंट्री ले सकते हैं अगर आप बाई चांस इस लेवल पे एंट्री नहीं लिए हैं तो। देख सकते हैं ये 17,900 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकल गया, तो एक बार और यहाँ पे एंट्री बनता है, लेकिन हमारा टारगेट प्राइस दोनों जगह पे सेम ही होगा। टारगेट प्राइस होगा आपका 17,950 का, जहां पे प्रीवियस डे के करीब हाईएस्ट पॉइंट भी है। तो इसी करीब जो भी साइकोलॉजिकल लेवल है यहाँ पे हम टारगेट प्राइस रखेंगे और स्टॉप लॉस भी हमारा सेम होगा। बस आपको एंट्री थोड़ा सा लेट ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पे एक हमारा साइकोलॉजिकल लेवल भी आ रहा है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट होता है या फिर टारगेट प्राइस हिट होता है। जब भी कुछ यहाँ पे मोमेंटम आता है तो आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं। तो यहाँ पे अभी टाइम आपका हो रहा लगभग नौ बज के पचास मिनट और प्राइस लगभग मेरा टारगेट प्राइस को हिट करने ही जा रहा है 17,950। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं और उससे पहले यहाँ पे हम इसके ऑप्शन चेन को भी एनालाइज कर लेते हैं कि ऑप्शन चेन में हमें क्या कुछ बिल्डअप देखने को मिल रहा है, क्या प्राइस 17,950 से ऊपर भी जाने वाला है या फिर क्या कुछ लेवल है। ऑप्शन चेन को भी यहाँ पे थोड़ा सा हम एनालाइज करना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम ऑप्शन चेन पे आ गए, टाइम हो रहा है अब लगभग आपका नौ बज के पचपन मिनट। अभी प्राइस जो आपका ट्रेड कर रहा है 17,950 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पुट राइटर्स में ज़्यादा कोई इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है। वहीं अगर हम कॉल राइटर्स की बात करें तो लगभग आपका 54 लाख के करीब कॉल राइटर्स आपके 17,950 के लेवल पे मौजूद है। मतलब ये लेवल आपका एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा जिसको ब्रेक कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन ये लेवल ब्रेक हो सकता है। वहीं उसके ऊपर अगर हम 18,000 के करीब देखें तो यहाँ पे लगभग आपके 1.25 करोड़ के करीब यानी 1 करोड़ 25 लाख के करीब यहाँ पे कॉल राइटर्स मौजूद है। मतलब इतना तो हमें क्लियर पता चल गया कि आज के डेट के अकॉर्डिंग प्राइस आपका 18,000 के करीब या फिर इससे ऊपर जाने वाला नहीं है। मतलब 18,000 आपका एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा और प्राइस आपका इसके नीचे ही ट्रेड करता हुआ दिखेगा। वहीं अगर हम नीचे में बात करें 17,800 के लेवल पे भी यहाँ पे भी लगभग आपका 1.20 करोड़ यानी 1 करोड़ 20 लाख करीब यहाँ पे भी पुट राइटर्स मौजूद है। मतलब प्राइस जो आपका 17,800 से लेके 18,000 के बीच में पूरे दिन मूव करता हुआ दिखेगा। यही 200 पॉइंट के बीच में प्राइस आपका मूव करता हुआ दिखेगा, जो कि हमें ऑप्शन चेन से क्लियर कट समझ में आ रहा है। तो अगर आपका प्राइस इसके करीब आता है यानी 17,850 से लेके 800 करीब आता है तो यहाँ पे हम नीचे में बाई कर सकते हैं, बाय ऑन डिप्स वाला जो स्ट्रेटजी है वो कंटिन्यू कर सकते हैं और ऊपर में सेल भी कर सकते हैं, लेकिन सेल साइड की तरफ जाना थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, इसलिए यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना अवॉइड करेंगे। हम नीचे में वेट करेंगे, जैसे ही नीचे वाला लेवल मिलेगा हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ जाएंगे। और लेकिन अभी जैसे ही प्राइस इस लेवल को टच करेगा 17,950, वहां पे हम प्रॉफिट बुक करना भी चाहेंगे। तो चलिए चार्ट पे वापस से आते हैं। तो यहाँ पे देखिए अभी आपका 10 बजा और मेरा जो टारगेट प्राइस था 17,950 का, इसने इसको आसानी से हिट कर ही दिया है, ऑलमोस्ट इसने हिट कर दिया। यानी जो मेरा टारगेट प्राइस था वो यहाँ पे हिट हो गया और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करेंगे। देख सकते हैं 951 करीब पहुंच गया। तो यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे, ज़्यादा वेट नहीं करेंगे क्योंकि हमने ऑप्शन चेन पे भी देखा था यहाँ पे पुट राइटर्स में स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा है और कॉल राइटर्स में स्ट्रेंथ दिख रहा है। यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। सेल साइड की तरफ जाना यहाँ पे हम थोड़ा सा अवॉइड करेंगे, लेकिन जो रिस्की ट्रेडर है, जो बहुत ज़्यादा रिस्क लेने को तैयार है, वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस लेवल के आसपास भी आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे 18,000 के करीब काफ़ी स्ट्रिक्ट एसएल रखना पड़ेगा, यानी 50 पॉइंट का एसएल रखना पड़ेगा। और यहाँ पे आप 50 पॉइंट यानी 17,900 के टारगेट प्राइस के लिए भी जा सकते हैं। ये सब जो हमें बता रहा हूँ ये ऑप्शन चेन के बेसिस बता रहा हूँ, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की कॉल है। तो एक रिस्की कॉल यहाँ पे सेल साइड की तरफ लिया जा सकता है 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस रख के और 50 पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए, यानी यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो वन is to one है। तो जो लोग इस तरह के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के साथ जाना चाहते हैं वो यहाँ पे ट्रेड सेटअप ले सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ट्रेड क्या बन रहा है उस पर फोकस नहीं करना, हमने ट्रेड को आइडेंटिफाई कैसे किया है प्रोसेस पे ध्यान देना है। तो यहाँ पे हमारा प्रोसेस क्या था, सबसे पहले हमने ऑप्शन चेन देखा, वहाँ पे हमने बिल्डअप को समझा और उसके बेसिस पे हमारा एक ये रिस्की वाला कॉल जनरेट हुआ। उससे पहले हमने जो ट्रेड लिया है वो इस पैटर्न के बेसिस पे एक पियर्सिंग पैटर्न बना, इसके बेसिस पे हमने ट्रेड लिया। ये परफेक्ट नहीं है, लेकिन ऐसा है कि इसके बेसिस पे हम ट्रेड ले सकते हैं, काम चला हुआ है जो कि हमें ट्रेड लेने में हेल्प कर रहा है। तो जो भी आपने सीखा है उसको इम्प्लीमेंट करने आना भी चाहिए। और लाइव मार्केट में जब मार्केट आपका फॉर्मेशन कर रहा है तो उस टाइम पे इसको आइडेंटिफिकेशन भी करने आना चाहिए। नहीं तो अगर आपको नहीं पता चल रहा है, यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज है, तो मैंने आपको एक टेक्निक बताया था कैंडल ब्लेंडिंग का, वो भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम इन दोनों कैंडल को ब्लेंड करते हैं तो देख सकते हैं कैंडल आपका पहला ओपन इस प्राइस पे हुआ था और दूसरा क्लोज जो दिया है आपका लगभग इसके करीब क्लोज दिया है, तो ये आपका बॉडी बनेगा, ऊपर में आपका छोटा सा टेल हो जाएगा और नीचे में लॉन्ग टेल होगा। तो long tail at the bottom मैंने आपको कई बार बताया डिफरेंट वीडियोस में कि यहाँ पे किसका दबदबा है, बायर्स का दबदबा है। तो अगर आपको यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा तो ये देख के भी लग रहा है कि जैसे ही प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे आप बाय साइड की तरफ जा सकते हैं, बायर्स जो स्ट्रेंथ गेन किया इसके साथ आप जा सकते हैं। तो ऐसे ही मल्टीपल फ्रंट के बेसिस पे आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। तरीका क्या है उस पर मतलब नहीं है, लेकिन जो ट्रेड सेटअप आ रहा है उसको आप किसी भी तरीके से फाइंड कीजिए और वहां पे आप ट्रेड लीजिए, चाहे कैंडल ब्लेंडिंग हो या फिर कैंडल स्टिक पैटर्न हो, किसी बेसिस पे आइडेंटिफाई करके यहाँ पे आप ट्रेड सेटअप ले सकते हैं। तो यहाँ पे अभी के लिए हमारा यही ट्रेड सेटअप है। थोड़ी देर बाद और मिलते हैं जब यहाँ पे हमें कुछ और ट्रेड सेटअप देखने को मिलेगा। वापस से हम चार्ट पे आए, टाइम हो रहा बारह बज के पाँच मिनट।
तो यहाँ पे हमें एक पैटर्न देखने को मिला। पैटर्न क्या है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक हाई फॉर्म किया था, उससे नीचे यहाँ पे यानी लोअर हाई पैटर्न बना, फिर उससे नीचे यहाँ भी हाई बना, मतलब लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कंटिन्यू है। तो हम क्या करेंगे, तीनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह का यहाँ पे हमारा ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो जाएगा। अब जैसे ही प्राइस इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ क्या कर सकते हैं, पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और टाइम बारह ऑलरेडी बज चुके हैं, तो यही हमारा क्या बन जाएगा, यही हमारा हीरो और जीरो कॉल का जो सेटअप है वो यहाँ पे हमारा बन के तैयार होगा। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना है, इसको हमने कैसे आइडेंटिफाई किया है। तो हमने जो ट्रेड लिया था वो हमने यहीं पे ट्रेड लिया था और यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल गए। उसके बाद हमने लंबा वेट किया है। उसके बाद यहाँ पे हमें एक पैटर्न देखने को मिला है, लोअर हाई पैटर्न। उन सब हाई को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। अब यहाँ पे हम वेट करेंगे, जैसे ही प्राइस आपका इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा। इस ट्रेंड लाइन की अगर हम लेवल्स की बात करें तो लगभग आपका होगा 17,875, यानी प्राइस जैसे ही आपका 17,875 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे और यही हमारा हीरो और जीरो कॉल का सेटअप होगा। और अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हैं, हीरो और जीरो कॉल का सेटअप लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हैं, 17,900 इसके कॉल ऑप्शंस और 17,900 स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शंस दोनों आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं। किसी भी तरह मोमेंटम देखने को मिलेगा, लगभग 75 से 100 पॉइंट का यहाँ पे हमें मोमेंटम जरूर देखने को मिलेगा। और अगर किसी भी तरह मोमेंटम देखने को मिलेगा, एक साइड का प्रीमियम आपका जीरो होगा, लेकिन दूसरी तरफ आपको ये अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है, 3 से 4 गुना प्रॉफिट दे सकता है। तो ऐसे ही आप हीरो और जीरो कॉल का सेटअप भी ले सकते हैं। मेरा बाइंग प्राइस के करीब ये आ रहा है, लेकिन अभी उससे दूर है। जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड लेते हैं तो ये दोनों कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस 17,900 के स्ट्राइक प्राइस का बाई कर सकते हैं। पहले भी नहीं लेना और ज़्यादा लेट भी नहीं करना है। जैसे इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा हम करेंगे। अगर प्राइस यहाँ से और नीचे गया तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे और हीरो और जीरो कॉल का जो सेटअप है वो भी यहाँ पे हम एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। तो हीरो और जीरो कॉल का सेटअप एग्जीक्यूट कब होगा, जब ये इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी स्ट्रिक्ट लेवल्स को फॉलो करना है और उसके बेसिस पे ही ट्रेड सेटअप तैयार करना है। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब मेरे ये एंट्री लेवल को टच करता है। अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा बारह बज के पच्चीस मिनट, यानी लगभग आपका दस मिनट बाद ये मेरे बाइंग लेवल को टच कर दिया, यानी ये आपका 17,875 के लेवल से ऊपर निकल गया। तो यहाँ पे जो लोग फ्यूचर्स में ट्रेड करना चाहते हैं वो फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हैं, और जो लोग ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हैं वो यहाँ पे हीरो और जीरो कॉल सेटअप कर सकते हैं। 17,900 स्ट्राइक प्राइस का कॉल और सेम स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शंस भी आप बाई कर सकते हैं। यही हमारा क्या बनेगा, यही हमारा हीरो और जीरो कॉल का सेटअप बनेगा। आपका एक साइड का प्रीमियम जीरो होगा, लेकिन दूसरी तरफ आपको हीरो जैसा रिटर्न देगा, यानी जबरदस्त रिटर्न देता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे मेरा सारा कुछ एग्जीक्यूट हो गया। अब देखिए हमारा एंट्री पॉइंट क्या था, 17,875 का लेवल। एसएल की बात करें तो लगभग आपका 17,850, यानी जो लोएस्ट पॉइंट है ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। यहाँ पे स्टॉप लॉस हो गया। टारगेट प्राइस की बात करें तो वापस से हम 17,950 यही टारगेट प्राइस के लिए वापस से जाएंगे और उम्मीद है कि अगर यहाँ से अपसाइड मोमेंटम आया तो इस टारगेट प्राइस को डेफिनेटली ये क्या करेगा, हिट करेगा। तो मेरा यहाँ पे टारगेट प्राइस काफ़ी वेल डिफाइन है, यानी टारगेट प्राइस जो लगभग है मेरा 75 पॉइंट का है। और इस बेसिस पे हीरो और जीरो कॉल अगर आप सेटअप करेंगे तो आपको अच्छा खासा रिटर्न डेफिनेटली मिल सकता है। और उसके बाद जो स्टॉप लॉस है अगर हम यहाँ से कैलकुलेट करते हैं तो स्टॉप लॉस सिर्फ मेरा 25 पॉइंट का ही बन रहा है। तो अगर हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो ये आपका वन इस टू थ्री बन रहा है, तो वो भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही है। और इस तरह का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपको एक्सपायरी डे के दिन देखने को नहीं मिलेगा। तो सारे लिहाज से यहाँ पे ट्रेड लेना बनता है। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर मेरा स्टॉप लॉस हिट होता है या फिर मेरा टारगेट प्राइस को ये हिट करता है। तो यहाँ पे हम वापस से एक बार और आए, टाइम हो रहा लगभग बारह बज के पैंतालीस मिनट। अब यहाँ पे मैं आपको क्या दिखाने जा रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रहा था, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कंटिन्यू था और हमने जो ट्रेड लिया है वो लगभग आपका 17,875 के ऊपर निकला है, तभी यहाँ पे हमने ट्रेड लिया है और ये मेरा एसएल के रूप में काम करा 17,850। अब यहाँ पे आपको क्या दिखाने वाला हूँ वो थोड़ा सा गौर कीजिएगा। अगर आप इस पैटर्न के बेसिस पे ट्रेड लेते हैं तो ट्रेड लेने के बाद आपको थोड़ा सा एक और चीज़ देखना होगा कि आने वाले टाइम में ये जो हाई है, सॉरी ये जो लो है, इस लो को ब्रेक करके प्राइस आपका ऊपर निकलना चाहिए। और इस लो को अगर हम एक्सटेंड करते देख सकते हैं प्राइस इसको ब्रेक करके ऑलरेडी ऊपर निकल गया और ऊपर सस्टेन भी कर रहा है। अगर प्राइस इस लो को ब्रेक करके ऊपर नहीं निकलता है और इसी लो को ये अगर आपका रेसिस्टेंस बना लेता है तो हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे ट्रेड लिया है उस ट्रेड से हम एग्जिट करेंगे, बाहर निकलेंगे। क्योंकि अगर इस लो को वो रेजिस्टेंस बनाता है तो वापस से प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आता हुआ दिखेगा और ये हमारे लिए एज अ ट्रैप साबित हो सकता है। तो ये भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। ये जो पैटर्न है इसके बेसिस पे ट्रैप भी बिछाया जाता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करना होगा। अब लोएस्ट पॉइंट ब्रेक करने का मतलब क्या है, जो लोअर हाई पैटर्न था वो लोअर हाई पैटर्न यहाँ पे आपका ब्रेक हो गया है, मतलब ये पैटर्न अब आगे कंटिन्यू नहीं रहने वाला है। तो ये पैटर्न ब्रेक होना बहुत जरूरी है। और ये पैटर्न ब्रेक कब होगा, जब इस लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलेगा, जो कि यहाँ पे ऊपर निकल गया। तो यहाँ पे हम अपने टारगेट प्राइस के लिए बने रहेंगे स्टॉप लॉस के साथ, और जो टारगेट प्राइस है 17,950 उसका हम यहाँ पे इंतजार करेंगे। तो चलिए आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर ये इस लेवल को हिट करे स्टॉप लॉस को, या फिर इस लेवल को हिट करे जो कि हमारा है टारगेट प्राइस। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए, टाइम हो रहा आपका तीन बज चुके हैं और देख सकते हैं मेरा जो टारगेट प्राइस था 17,950 का, उसको इसने ऑलरेडी हिट कर दिया, देख सकते हैं इस लेवल को कई बार हिट किया, इनफैक्ट इससे चार पाँच पॉइंट ऊपर भी गया। तो मेरा जो टारगेट प्राइस था वो टारगेट प्राइस हिट कर दिया और यहाँ पे अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो पचहत्तर पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करते, जो कि हमारा हीरो और जीरो कॉल का सेटअप था, जिसमें मैंने बोला था 17,900 स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाय करना था और 17,900 स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शंस बाय करना था। यहाँ पे भी अगर आप ट्रेड लेते हैं तो यहाँ पे भी एक साइड का प्रीमियम आपका जीरो होता पुट साइड की तरफ, लेकिन कॉल साइड आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाता है। यानी ओवरऑल यहाँ पे भी जितने भी आप इन्वेस्टमेंट किए हैं उसका लगभग पच्चीस परसेंट के करीब रिटर्न आपको आसानी से मिल जाता है, यानी अच्छा खासा रिटर्न हो जाता है। अगर आप यहाँ पे कम अमाउंट इन्वेस्ट किए होंगे तो अमाउंट आपको छोटा लग सकता है, लेकिन आपको अमाउंट नहीं देखना, आपको देखना है कि जितना आपने इन्वेस्टमेंट किया प्रॉफिट कितना मिला। लगभग 25 से 50 परसेंट का प्रॉफिट आपको एज अ हीरो और जीरो कॉल का सेटअप से आपको यहाँ पे आसानी से मिल जाएगा। अमाउंट छोटा जरूर लगेगा लेकिन परसेंटेज वाइज वो आपका बड़ा अमाउंट है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे हीरो और जीरो कॉल का सेटअप करके एक्सपायरी डे दिन अपना ट्रेड ले सकते हैं। बस आपको वो पॉइंट फाइंड करना जहाँ पे हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा, और वो पॉइंट यहाँ पे हमने फाइंड किया था। यहाँ पे क्या था, मार्केट आइदर यहाँ से ऊपर निकलेगा जैसे ऊपर आया, नहीं तो अगर ऊपर नहीं जाएगा तो यहीं पे रुकने वाला नहीं था। प्राइस आपका यहाँ पे 17,800 या फिर 17,750 के लेवल तक भी आ सकता था अगर प्राइस यहाँ से नीचे जाना होता तो। तो हमें ऐसे ही पॉइंट को आइडेंटिफाई करना है 12 बजे के बाद, और वही पॉइंट मेरा हीरो और जीरो कॉल का सेटअप तैयार करके देगा, जहां पे मार्केट रुकने वाला नहीं है। यहां से मार्केट आइदर नीचे जाए या फिर अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाए, जैसे कि आज हमें देखने को मिला है। और यहाँ पे देख लीजिए हमें long tail at the top देखने को मिल रहा, मतलब यहाँ पे जो बायर्स हैं उसमें हमें यहाँ पे वीकनेस यानी कमजोरी देखने को मिल रहा है। तो यहीं पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना, हो सकता है कि मार्केट आपका क्लोजिंग इसी के आसपास दे दे, लेकिन हमें यहाँ पे ज़्यादा वेट नहीं करना, प्रॉफिट बुक करके निकल जाना और एक्सपायरी डे के दिन ऐसे भी लास्ट टाइम पे वेट नहीं करना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं जो वीडियो हम बताने जा रहे हैं वो सब कुछ यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।